Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? सबसे पहले आप सभी को हैप्पी नवरात्रा। फर्स्ट डे है आज और मैं आपके लिए एक और न्यू रीडिंग करने वाली हूँ। देखने वाली हूँ आपके पर्सन की अभी इस वक्त की आपको लेके ट्रू इंटेंशन क्या है। ओके, तो उनके दिल में जो भी होगा व्यूवर्स आपको यहाँ पे देखने को सुनने को मिलेगा। तो रीडिंग जर्नल है, जितना भी आपसे रेजोनेट हो वो क्लेम करें, जो आपसे रेजोनेट ना हो उसे जाने दीजिएगा। रीडिंग को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर लें अगर आपसे रेजोनेट करती है तो। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं उनके ट्रू इंटेंशन और उनके एक्शन आपकी तरफ क्या कुछ चल रहे हैं। ठीक है, so please universe, please angels मुझे बताएं इनके पर्सन, जिस भी पर्सन के लिए ये रीडिंग देखने आए हैं, उनके पर्सन की इनको लेके ट्रू इंटेंशन क्या है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं ट्रू इंटेंशन उनकी क्या है मेरे व्यूवर्स को लेके। True intention. Hmm so five of pentacle हमारे पास आया है, क्वीन ऑफ सोर्ड हमारे पास आया है, we have the knight of wands, okay, hmm eight of pentacle, we have the judgement, king of cups, ten of sword, emperor and the nine of pentacle. Okay, so viewers I think आपको सारे कार्ड अच्छे से नज़र आ रहे होंगे, राइट? ओके व्यूवर्स, तो देखो आज आपके पर्सन की जो राइट नाउ की एनर्जी है वो ये दिखाती है कि आपके जो पर्सन है व्यूवर्स, ये एक ऐसे पर्सन कहीं ना कहीं हो सकते हैं, या तो ये अपने अपने फ्यूचर पे, अपनी स्टडी पे, अपने करियर पे, अपने पैसों के लिए बहुत बहुत जैसे कि बहुत ओवर थिंक करते हैं। मतलब ऐसा पर्सन है आपका जो कि इन चीज़ों के पीछे कुछ ज़्यादा ही भागते हैं, ठीक है। और मे बी इतना ऐसा भी रहा होगा कि आपके पर्सन ने अपना करियर बनाने के चक्कर में या फिर अपनी लाइफ बनाने के चक्कर में आपको बहुत इग्नोर किया है, टाइम नहीं दिया है। आपको लगा होगा कि यार ऐसा भी क्या हो गया कि इस पर्सन के पास में दो मिनट नहीं है बात करने के लिए। वैसे तो फ़ोन पे लगे रहते हैं, वैसे तो हर समय अवेलेबल रहते हैं हर एक के लिए, पर इस पर्सन के पास क्या मेरे लिए ही टाइम नहीं है? आप, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं इस, इस रिश्ते के अंदर आपने जितने आपको एफर्ट्स लगाने थे आपने उससे भी ज़्यादा लगाए हैं। और मैं यहाँ पे आपकी तारीफ़ नहीं कर रही हूँ, जस्ट एक नॉर्मल थिंग मुझे यहाँ पे नज़र आती है कि आपको इस पर्सन की वजह से काफ़ी डिप्रेशन हुआ है। मतलब ये जो पर्सन है इन्होंने अपने आप को एक तरह से अलग रूम में ले गए सपोज़ करो, ठीक है, और वहाँ पे अंदर कर लिया अपने आप को लॉक और बोल दिया कि नहीं भाई मैं बहुत बिज़ी हूँ, मैं अभी आपसे बात नहीं कर सकता, नहीं कर सकती, काफ़ी बिज़ी हूँ। और आप इनका वेट करते रहे, वेट करते रहे कि ठीक है कि आएंगे, आपको समय देंगे, आपसे बात करेंगे। उसमें दिन भी निकल रहे हैं, उसमें रातें भी निकल रही हैं, सब सोचते सोचते कि पता नहीं ऐसा क्या हो गया इनकी लाइफ में अंदर कि ये पर्सन मुझसे बात तक नहीं कर पा रहे। यहाँ पे भी बस एक चीज़ और नज़र आती है कि कहीं ना कहीं आपको अपने पर्सन के सामने अपनी वैल्यू को फाइंड आउट करने में बहुत समय लगा है, बहुत समय। वैसे तो अगर देखा जाए आपके पर्सन ने आपको शुरुआत में प्यार भी बहुत दिया होगा, क्योंकि मैं देख रही हूँ यहाँ पे नाइन ऑफ नाइन ऑफ कह रही हूँ, यहाँ पे नाइट ऑफ वैंड की एनर्जी निकल के आती है, जो इंसान के मन में ना मतलब भावनाएं जो होती हैं वो उसको बहुत खुल के व्यक्त करने वाला पर्सन होता है। यानी जब आपके साथ में कनेक्टेड हुए थे तो आपको इन्होंने इतना प्यार भी दिया है, आप उसको कभी भूल नहीं सकते। और उस प्यार की वजह रही है व्यूअर्स की कहीं ना कहीं आपने इस पर्सन का इंतज़ार भी बहुत किया कि अब ये लौट के आएंगे, अब ये लौट के आएंगे, अब ये आपसे बात करेंगे, आपको अपना समय देंगे। Just like a feel like a प्रधानमंत्री, अब प्रधानमंत्री अपने कक्ष से बाहर आएंगे, वो आपको अपना समय देंगे, अपॉइंटमेंट देंगे, फिर आप उनसे मिलने जाओगे, आप उनसे बात करोगे, है ना। तो एक बहुत ही वैल्यूबल पर्सन जिसके पास में बहुत भाई टाइम नहीं है क्योंकि वो औरों से बात करने में बिज़ी है, ठीक है, उनके पास में बहुत सारे लोग आते हैं, कनेक्ट होते हैं, तो ये कहीं ना कहीं रहा है। और अब मैं देख पा रही हूँ व्यूअर्स कि आपके पर्सन का जो ये माइंडसेट था ना कि वो अपने आप को ऐसा दिखाते थे कि just like a superior, just like a emperor, ठीक है। <laughs> तो ये कहीं ना कहीं ये जो एम्परर है यहाँ पे, इनके सिट्टी पिट्टी गुल है। क्यों? इनका किसी काम में मन नहीं लग रहा, ठीक है, इनका किसी भी काम में मन नहीं लग रहा है, मतलब आप चाहे जो भी काम कह लो आप, ठीक है। <laughs> हाँ देखो जो भी काम कह लो आप, लेकिन मैं देख रही हूँ कि भाई इनका मन नहीं लग रहा है। एक होता है कि इंसान डूबा हुआ है, जो भी वो काम कर रहा है उसमें वो खुश है, उसको वो एंजॉय कर रहा है, उसमें वो उससे वो भाग नहीं रहा, उससे वो बर्डन फील नहीं कर रहा, ठीक है। यानी कि आपका जो मनपसंद काम होता है ना, जो आपकी हॉबी होती है, आप कभी भी उससे कतराते नहीं हो, आप उसको बहुत मन से करते हो, दिन रात करने में आप डूबे रहते हो। लेकिन ये जो पर्सन है व्यूअर्स, मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि भाई इस पर्सन का मन नहीं लग रहा, चाहे इनके पास में जो भी है, जो भी इन्होंने अचीव किया है वो भी, और जो ये अचीव करने के लिए सोच रहे थे या जो जिस कामों में आपके पर्सन बिजी थे, चाहे वो एक्स वाई जेड लाइफ के किसी भी फील्ड में हो, लेकिन ये जो पर्सन है मुझे व्यूअर्स व्यूअर्स फ़िलहाल खुश नहीं नज़र आता। कहते हैं ना बोरियत सी हो जाती है, जो आप कम का, काम कर रहे हो उसमें बोरियत हो जाना, तो वही आपके पर्सन की एनर्जी है, they they are becoming bore. अब ये जोन से निकलना चाहते हैं, अब ये जोन से क्यों निकलना चाहते हैं और ये आपकी तरफ क्यों आ रहे हैं? क्योंकि मैं देख रही हूँ यहाँ पे आपकी जो एनर्जी आई है वो किंग ऑफ कप्स की आई है, पर आपकी एनर्जी मुझे किंग ऑफ कप से ज़्यादा यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड की नज़र आती है। यानी देखो, प्यार तो आपने भी इनको दिया, आपका जो प्यार प्यार था उसमें सिंसियरिटी थी, उसमें कमिटमेंट था, उसमें एक लगाव था, उसमें एक अपनापन था, उसमें उसमें फील था कि नहीं भाई अब मैं इस पर्सन के लिए हूँ तो जस्ट इस पर्सन के लिए हूँ, मेरा टाइम है तो वो इस पर्सन के लिए है, चाहे वो मुझे कभी भी कॉल करे, कभी भी मिलने बुलाए, मैं जाऊँगा ये जाऊँगी, ठीक है। तो अवेलेबिलिटी आपकी ट्वेंटी फोर आवर्स ये कह कहा जा सकता है। तो ये मैं देख रही हूँ व्यूअर्स कि कहीं ना कहीं इस पर्सन से, ये जो पर्सन है ये आपके क्या चाहते हैं, ये चाहते हैं कि आपका वो वही प्यार, वही प्यार, वही टाइप, वही रूप, वही रंग, वही नेचर वो इनको मिले। और ये जो अपने आप को बहुत ज़्यादा मतलब आपके लिए अपने मन में जो फील कर रहे हैं वो इच्छाएं इनकी कहीं ना कहीं पूरी हों, पर पूरी नहीं हो पा रही। अब पूरी क्यों नहीं हो पा रही हैं, ठीक है, ये भी एक मेन पॉइंट है यहाँ पे। तो यहाँ पे व्यूअर्स एक पॉइंट ये नज़र आता है कि कहीं ना कहीं आप अपने पर्सन पे एक तो विश्वास नहीं कर रहे हो, ठीक है, क्योंकि आपको विश्वास इसलिए नहीं हो रहा है कि ये जो पर्सन है ये कभी कमिटेड रहा ही नहीं आपके लिए या रही ही नहीं। तो जब एक कोई इंसान को ये एक बार मतलब आपको परेशान करे, धोखा दे, या फिर किसी और के साथ में कनेक्ट हो जाए, या फिर आपके साथ में बातें छुपाए, ठीक है, आपका ट्रस्ट तोड़े, आपका विश्वास तोड़े, आपको वेट कराता रहे, कराता रहे, कराता रहे, तो ऐसे पर्सन के साथ में जुड़ने से क्या फ़ायदा जो आपकी वैल्यू ही ना करे। तो आप मुझे यहाँ पे सोचते हुए नज़र आ रहे हो, सोच विचार करते हुए नज़र आ रहे हो कि इसको एक सबक जैसे देना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ कंटिन्यूस वे में व्यूअर्स एनर्जी निकल, जो निकल के आती है वो कहीं ना कहीं आपको इतना प्रैक्टिकल बना देती है कि अब आप इमोशन में, यानी इसके चिकनी चुपड़ी बातें हो सकती हैं, या इनका जो आपको बहलाना फुसलाना, अपनी तरफ अट्रैक्ट करना, आपको अपने प्लेजर के लिए आपको अपनी तरफ खींचना, तो आपको ये सब चीज़ें अभी समझ में नहीं आ रही हैं। मतलब आपको ये सब चीज़ों से आप दूरियां बना के चल रहे हो। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको ये चीज़ें नहीं चाहिए होंगी, हर एक इंसान को चाहिए होती है। इंसान का नेचर ही ऐसा होता है कि मोह माया में इंसान फंसा रहता है, उसे वो कभी भी लाइफ टाइम ओवर नहीं कर सकता। तो आप व्यूअर्स मुझे यहाँ पे, क्योंकि आप हर्ट बहुत हुए हो, आप, आप तकलीफ़ में बहुत गए हो, आपने बहुत कुछ फेस कर लिया, आपने बहुत कुछ फील भी कर लिया, अंदर तक अपनी भावनाओं को, कहते हैं ना, जब इंसान की जो फीलिंग्स हैं, उनकी जो भावनाएं हैं वो पूरी ना हो तो एक टाइम के बाद कहीं ना कहीं आते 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 वो उन पे काबू पाना सीख जाता है, वो उन पे कंट्रोल पाना सीख जाता है। क्यों? क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा नेगेटिव एक्सपीरियंसेस मिले हैं, बहुत कुछ ऐसा हुआ है जो उसके मन के मुताबिक नहीं हुआ। तो आपने अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करना सीख लिया, आपने कंट्रोल कर लिया। आप ये, मैं ये नहीं कहूँगी कि आप अपनी ज़िंदगी में जुड़ना नहीं चाहते हो, लेकिन किसी ऐसे पर्सन से जुड़ना चाहते हैं जो एक्चुअल में आपकी टाइम की वैल्यू करे। अगर आप किसी को कुछ बोल रहे हो तो एटलीस्ट वो उसे सुने तो सही, है ना, उसे ऑब्जर्व तो करे कि आप क्या बोल रहे हो।
तो मैं यहाँ पे देख रही हूँ व्यूअर्स कि अभी आप इस पर्सन से कहीं ना कहीं बाउंड्रीज से सेट कर रहे हो और अभी ये जो आपका माइंड है बहुत क्लियर है, आप किसी तरह के कोई कन्फ्यूज़न में नहीं हो, क्लियर माइंडेड मुझे यहाँ पे नज़र आ रहे हो, दूरदर्शी हो आप लोग यहाँ पे। और ये जो आपकी थिंकिंग है, ठीक है, आप इस पर्सन के साथ में जो मे बी आप लोगों में से कुछ लोगों की बातचीत वगैरह भी हो रही हो तो आप अपने पर्सन के अरमानों पे पानी फेर रहे हो, यहाँ पे मुझे ऐसा नज़र आ रहा है क्योंकि टेन ऑफ सोर्ड यहाँ पर आया है। तो आपके पर्सन की कोई भी इच्छा पूरी नहीं हो रही है और ये फील लाइक कि ये मतलब इनके ऊपर ये क्या गिर गई, गाज गिर गई, कहते हैं ना प्रॉब्लम आ गई सडन, और समझ में नहीं आया कि इनको ऐसा लग रहा है कि अब मेरा कोई अपना नहीं है, ठीक है। आपके पर्सन को ऐसा लग रहा है कि मेरा कोई अपना नहीं है, मेरा कोई सगा नहीं है, इसने भी मेरा साथ छोड़ दिया, और आपका इस तरह से बिहेव करना ही इस पर्सन को प्रॉब्लम दे रहा है, ठीक है, क्योंकि इनकी ख्वाहिश तो थी आपको इस एनर्जी में देखना, आप पहुंच गए क्वीन ऑफ सोर्ड में। अब जब इंसान ऐसे बदल जाएगा, इतना ज़्यादा मतलब इतना ज़्यादा कोई ट्रांसफॉर्म हो जाएगा कि अपने देखने का नज़रिया, अपने सोचने का नज़रिया, अपना बोलने का नज़रिया, हर चीज़ को बदल लेगा, तो ये तो होना ही था कहीं ना कहीं। तो ये कुछ आपके रिलेशनशिप में मुझे होता हुआ नज़र आ रहा है कि आपके पर्सन अपनी ज़िंदगी में जो भी इनके पास है, जो भी एक्स वाई जेड जो भी इनके पास है, आप समझ सकते हो आपके पर्सन की लाइफ में क्या है क्या नहीं है। तो जो भी है उसमें ये खुश नहीं है और ये फैक्ट है यहाँ पे जो रीडिंग में निकल के आता है। दूसरा ये कि ये उसको जी भी नहीं पा रहे। एक होता है कि आपके पास अच्छा घर है, सब कुछ है, गाड़ी है, बंगला है, रिश्ते हैं, नाते हैं, सब कुछ है, पर आप उसमें एडजस्ट नहीं कर पा रहे हो, आप उसमें कंफर्टेबल फील नहीं कर रहे हो, just like you are finding something else. तो ये जो उनकी तलाश है ना व्यूअर्स, वो यहाँ पर आपके साथ में आके ख़त्म होती है और आपके साथ में ख़त्म होते ही वो डेड एंड में भी पहुँच जाती है, यानी कि उनको वो चीज़ें मिल ही नहीं रही हैं जो आपसे वो चाहते हैं, राइट। तो ये कुछ मुझे आज की इस रीडिंग में राइट नाउ में नज़र आया कि आपके पर्सन इन सब सब चीज़ों को फील कर रहे हैं कि आप कितना बदल गए हो, आप, आप तो बिल्कुल ही बदल गए। और इनको अगर मैं सच बताऊँ ना व्यूअर्स, इनको इन चीज़ों का एहसास भी नहीं है कि इन्होंने कहीं ना कहीं आपको, अ, आपको ब-, इतना बदलने में इनका ही योगदान रहा है, ठीक है। इनको इन चीज़ों का एहसास नहीं, इनको तो यही लगता है कि मैंने क्या किया, ठीक है, मैंने क्या किया, मैं तो, मैं तो अपने काम पे फोकस कर रहा था या कर रही थी, मैं तो अपने ज़िंदगी बना रहा था, तो इसमें गलत क्या है। तो उनको एहसास भी नहीं है फ़िलहाल। ये जो रीडिंग है इसमें एहसास नहीं नज़र आता, इनमें सिर्फ इनको ये लगता है कि यार तुम तो बड़े अकड़ू हो गए या रूड हो गए हो। तो ये कुछ ऐसा मुझे यहाँ पे मिलता है, ओके। तो ये है व्यूअर्स रीडिंग आपके लिए। आई होप आपके साथ मेरी रीडिंग रेजोनेट हुई होगी। अगर व्यूअर्स हुई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ओके व्यूअर्स, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care yourself, God bless you viewers, thank you watching guys, bye bye.